हलो दोस्तों कैसे हो आप सब जरूर आप सब ठीक होंगे पेपापी किसी कहानी में आपका स्वागत है बटर टेल्स जो कि आपके लिए नही नहीं कहानी लाता है वो भी पेपापी की और उसकी परिवार की है ना दोस्तों आप लोग बहुत एक्साइटेड होंगे है ना आज हम और एक नहीं कहानी सुनने जा रहे हैं पेपापी की कहानी का नाम है बैबी अलेकजंडर पेपा का चचेरा भाई बैबी अलेकजंडर मिलने आया है वो केबल इतना ही कह सकता है फू फू लेकिन पेपा जल्द ही बैबी अलेकजंडर को एक नया और बहुत मत्वू स्वब्द सिखाएगी तो चलो शुरू करते हैं आज पेपा और जॉर्ज के चचेरे भाई मिलने आ रहे हैं वाँ वाँ बैबी अलेकजंडर बहुत सौर करता है हेलो पेपा हेलो जॉर्ज चचेरी बहन क्लोई अपने भाई के रोने पर चिलाती है हलो बैबी अलेकजंडर पेपा मस्कुराते हुए कहती है वो बात नहीं कर सकता पेपा फ्लोई ने उत्तर दिया तो तुम्हें कैसे पता कि वो क्या चाहता है पेपा पुस्ती है हम अनुमान करते हैं अंकल पेग ने उत्तर दिया और मैं अनुमान लगा रहा हूँ कि वो भूका है तुम उसे खाना क्यों नहीं खिलाते पेपा आंटी पी का सुझाओ है और ये हो गया पेपा चमच बढ़ाते हुए कहती है लेकिन बेबी अलेकजंडर ने अपना सिर्ट खुमा लिया मान लीजिये कि चमच जहाज है आंटी पी कहती है येलो हवाई जहाज आ रहा है पेपा रोते हुए बोलती है बेबी अलेकजंडर ने कार निगल लिया है नहाने का समय है पेपा कहती है क्या तुम डाइनेसर कह सकते हो कुकुकुक बेबी अलेकजंडर कहता है अब भी भी बात नहीं करकता पेपा तसी रिबेन प्लोई कहती है वो जल्द ही बोलेगा पेपा ने उत्तर दिया तब तुम्हें पता चल जाएगा कि वो क्या चाहता है बाद में बेबी अलेकजंडर को उसकी बगी में बिठा कर बहाद ले जाते है ये अकास थे पेपा कहती है क्या आप कह सकते हैं अकास बेबी अलेकजंडर कहता है आस्मान ये जगा है जहां से बारिस आती है तुम बारिस कह सकते हो पेपा कंटिन्यू करते हुए बोलती है पेपा बताती है बारिस की चड़ युक पोकर बनाने के लिए अच्छी है कुझे पोकरों में उपर नीचे कुदना पसंद है बेबी अलेकजंडर कहता है पोकर हर कोई खापता है अलेकजंडर ने अपना पहला सब्त कहा है आंटी पिक बोलती है पोकर हुरे पोकर सबी एक साथ चिलाते है मैंने उसे कहना सिखाया पेपा गर से बोलती है पोकर बेबी अलेकजंडर कहता है हाँ ही कितना चितर बच्चा है तो दोस्तों कहानी यहाँ पर खतम हुई हमारे चैनल को सेर लाइक और सब्सक्राइब करना मत बूलना बटर टेल्स मिलते हैं अगली वीडियो में नहीं कहानी के साथ अथ यथ बयाई